ये हमारे पावर की है। तो देखो पावर की दवाई और कितने स्टक हो गया जल्दी बताओ।
100।
0.10 बोलो।
0.10।
हाँ भाई मेरे, पहली बात तो ध्यान देना, ये हम इसको बोलेंगे कहाँ कहाँ से दिख रहा है ये 107 बोलो।
107।
अब तुम्हारी डीसी रीडिंग खोलो, ये डीसी रीडिंग तुम्हारी किसके में आ रही है जल्दी बताओ। 50 से 200, 50 से 200।
50 से 200।
इसका मतलब ये है कि पहली बात बोलो BPH okay, buck okay, even LDO भी ओके।
BPH okay, buck okay,
हम अब ये काम करते हैं, हम सीधे इसका पोर्ट चेक करते हैं। क्या चेक करते हैं कि क्या ये पोर्ट बना रहा है कि नहीं। नोटिस करो, एक केबल लगा, एमडी सर ये वाली केबल दो इसमें लगा। देखो अब हम यहाँ पे डिवाइस मैनेजर खोलेंगे, अगर ये पोर्ट बना देता है बोलो,
अगर ये पोर्ट बना देता है
तो हम इसको बोलेंगे ऑटो पोर्ट, क्योंकि क्वालकॉम डायरेक्ट लगाकर पोर्ट बनाता ईडीएल के साथ टेस्ट पॉइंट के साथ बनाता है।
ऑटो, नहीं है,
तो कहने का मतलब है तो ये ऑटो पोर्ट में जा रहा है सेट, क्या है देखो। तो ये जरूरी नहीं है कि 100% eMMC होगा, 100% सॉफ्टवेयर होगा, ये बोर्ड में भी प्रॉब्लम हो सकती है, पर इसलिए बहुत अच्छा केस है, इसलिए समझा रहा हूँ। एक आपको क्वालकॉम का भी समझ में आएगा पूरा तरीके से, समझा तो सारा ही दिया है। अब हम वेट करेंगे पोर्ट का। तो देखो ऑटो पोर्ट के अंदर यहाँ पर
सर वाले बोर्ड पर उसका बना लेते हैं, इसमें ड्राइवर हो सकता है मिसिंग।
नहीं कुछ टूटा अंटू तो होना चाहिए ना, सीधी सी बात है। तो
केबल का इशू
नहीं, ये नॉर्मल यूएसबी केबल चाहिए बस, है ना, 4 वोल्ट।
वैसे चालू है सर, उसमें ला के ला।
तो हम ये देख रहे हैं, देखो
यूएसबी उधर ही पड़ा मेरा अच्छे वाला केबल।
देखो तो, क्योंकि अगर ये पोर्ट नहीं बना रहा है बोलो
अगर ये पोर्ट नहीं बना रहा
तो इसका मतलब CPU एक्टिव नहीं है, क्योंकि पोर्ट कौन बनाता है, CPU।
CPU.
ध्यान देना। बट अभी हमने खाली डायरेक्ट देख रहे हैं, अब हम क्या से देखेंगे, ईडीएल से। तो इसका ईडीएल पॉइंट हम देखेंगे, तो इसका ईडीएल पॉइंट इधर है, यहाँ पर ये दो पॉइंट है, तो हम इसको थोड़ा का कंफर्म करेंगे ईडीएल पॉइंट
सर आप ट्राई करिए।
देख रहा हूं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे
ये कंफर्म
Y1 EDL point, enter मारेंगे, और Y1 EDL point में हमारे को EDL ये शुरू के दो पिन मिल रहे हैं Y1 EDL में, ये देखो ये दो। तो पहले अब हम ये उसमें लगा दो चार्जिंग में, अब हम पहले वापस लगाएंगे और एक बार चेक करेंगे। देखो ठीक है, थोड़ा पोर्ट को हिला लेंगे, सीसी हो सकता है, नहीं है। अब हम ईडीएल बनाएंगे। अब हम ट्विजर लेंगे, ट्विजर दे भाई, लो अरमान लगा। अब हम यहाँ ट्विजर को शॉर्ट करेंगे, एक मिनट, अब बनाओ, देखो क्वालकॉम बन गया यहाँ पर, इसका मतलब पोर्ट ओके है। और ये कितने पे रुक रहा है? 107। ऑन हो नहीं रहा है, नॉर्मल पोर्ट बन रहा है। कौन सा पोर्ट बन रहा है बताओ? तो इसका मतलब हम इसको सबसे पहले क्या करेंगे बताओ? फ्लैश, 100% फ्लैश करेंगे। फ्लैशिंग के बाद में अब हमारे को क्या करना है इसका eMMC, बोलो। अगर आप बोलो eMMC भी चेक कर लिया बोलो, तो अब हम इसका चेक करेंगे सारे वोल्टेज। बोलो क्या चेक करेंगे बताओ? चलो आओ इसका एक एक करके वोल्टेज चेक करें। मुझे केबल दो, केबल दो, चार्जिंग का केबल दो। नोटिस करो आप, देखो मैं इसका मैं इसको वोल्टेज चेक करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छी केस स्टडी है, ये दिमाग में डालेगी कि सब कुछ eMMC पर नहीं होता है। अगर आपको eMMC कर लिया तो आपको क्या करना है ये देखो। तो हम पहले इन सबको हटा देते हैं और Y1 डालते हैं यहाँ पर। तो हम Y1 डालते हैं यहाँ पर, और ये है 5A और ये इसका डायग्राम है। ये खोला और डायग्राम ये खोल के चलते हैं और बिटमैप भी खोल लेते हैं, हमारे लिए फ़ायदा होगा। हम लगाएंगे इसमें चार्जिंग केबल। अब इसके सारे वोल्टेज चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम एक काम करते हैं, डायरेक्ट EDL voltage check करते हैं। कौन सा वोल्टेज जल्दी बताइए, क्योंकि हमें पता चल जाए, हमारे सीक्वेंस पता चल जाएगा। तो EDL voltage check करते हैं। आ रहा है 1.8। EDL का आने का मतलब बोलो, बक आ रहा है, LDO आ रहा है, पर क्योंकि हमारा सेट eMMC reading पे जा रहा है, कौन सी रीडिंग पे, तो इसलिए हमको यहाँ eMMC के वोल्टेज चेक करना है। eMMC plus RAM बोलो। अब नोटिस करो, सो हमने ऑलरेडी इसके आपको या आपको पता है, हमने इसके पूरे बक चेक किए थे। हेलो, इसके चेक किए थे ना हमने पूरे बक, फिर से चेक कर लेते हैं। टोटल कितनी कॉइल है बताओ? कि अच्छा सिंगल पावर है, कितनी कॉइल होनी चाहिए? 6 और 7 बोलो, और एक को छोड़कर सारे पर क्या मिलनी चाहिए? हेलो, देखो अगर हम यहां पर देखेंगे, पहले हम इसमें देखें BPH, तो अगर हम चार्जर लगा है, एक मिनट सर रुक जाइए, नहीं क्योंकि BPH ना सीन ये है, बैटरी लगने पर भी देखना पड़ेगा। तो हम पहले इसमें देख लेते हैं, ये BPH हम इस डायोड पे भी देख सकते हैं। देखो ये BPH आ रहा है ना यहाँ पर, यहाँ पर भी आएगा, आ रहा है BPH। अब हम चेक करेंगे, ये मिल गया लोअर LDO, बोलो ILDO stable मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पर हमारे को ये है मॉडम का कॉइल, ये हमारा मेमोरी। बोलो दोस्तों, अगर आपको मुझसे पढ़ना है तो आप मुझे Call कर सकते हैं 7000731192, क्योंकि मेरे पास है 10 साल का एक सिर्फ टीचिंग का एक्सपीरियंस, जिससे मैं आपको दे सकता हूँ बेहतर क्वालिटी की टीचिंग और आपको टेक्निक। यहाँ में वोल्टेज मिलना चाहिए। हेलो, ये हमारा मिलना चाहिए आपका एपीसी। क्या मिलेगा? एपीसी। एपीसी के कितने कॉइल होते हैं? दो। ये दो आपस में कनेक्टेड है। तो अब कहने का मतलब ये सब मिल गया। अब हम चेक करेंगे eMMC के वोल्टेज। किसे चेक करेंगे? eMMC के वोल्टेज। देखो eMMC के वोल्टेज जितने हम पहले eMMC को नहीं निकालेंगे, eMMC को तो हम बाद में निकालेंगे। तो मैं आपसे हमेशा कहूंगा कि अगर डायग्राम है तो ये तीनों चीज पहले चेक कर लो, eMMC बाद में निकालो, पर डायग्राम के साथ में। तो अब हम eMMC पे जाएंगे। ये eMMC हमारे यहाँ पर हमने क्लिक किया, ठीक है। तो यहाँ पर eMMC का है U80 U0801, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये आ गई eMMC, और आगे बढ़ाएंगे U801, दे दे भाई। चलो अपन खुद ही eMMC ढूंढ लेते हैं, वो eMMC नहीं दे रहा। ये बक LDO power, और ये मिल गया हमें EBI, ये हो गया eMMC। ये CPU, ये मैं आगे बढ़ाऊंगा आपको पूरा CPU, ये पावर, ये ग्राउंड, और ये हमारा CPU ही चल रहा है अभी। ये CPU पूरा बढ़ाएंगे, eMMC चाहिए हमको, ठीक है। ये हमारा eMMC आ गया, मे बी नहीं, ये eMMC। तो eMMC के बगल का कोई कैपेसिटर टच करेंगे, ये आ गया eMMC। सो eMMC के अंदर हमारा वर्जन क्या है, कुछ नहीं लिखा हुआ है, इसलिए ये आ नहीं रहा है कहीं से, क्योंकि यहाँ पर U801 कहीं नहीं लिखा हुआ है। अब देखो LPDDR3 ये सब दिखाई दे रहा है आप लोगों को, तो सब कुछ वोल्टेज चेक करेंगे। अब ध्यान दो, आप देखो तो अंदर सब गायब है, जबकि यहाँ पर सारा कोडिंग लिखा होना चाहिए। क्या लिखा होना चाहिए? तो इसमें एक और कंडीशन है, Redmi 5A, ये एक्चुअली Redmi Y1 है, हमने Note 5A खोला है, हम इसका Y1 ही खोलते हैं, Y1 Lite। तो इसका Y1 Lite भी डायग्राम है, और हम इसका Y1 Lite में सिर्फ डायग्राम दिया है, हार्डवेयर सोल्यूशन नहीं दिया, तो लोग इसको खोलते नहीं है। तो हम इसका डायग्राम खोलेंगे, क्योंकि वहां तो हमको कुछ भी नहीं मिल रहा था, यहाँ हमें देखते हैं कि क्या हमें यहाँ पे मिल जाएगा, क्योंकि वो पूरा ब्लैंक पीस वो स्कीमेटिक है। ये देखो, मैं फिर से बता रहा हूँ मैं क्या बोल रहा हूँ, इसके अंदर पूरा ब्लैंक स्कीमेटिक है। ये देखो सब कुछ खाली, ये लाइन कहाँ है, सब कुछ खाली। यहाँ पर आप देखो तो यहाँ दिया हुआ है खाली, बट इसके अंदर देखेंगे, ये हमने खोल लिया ऑलरेडी। अब इसके अंदर हम जाएंगे U501, U501 यहाँ पे हम सर्च करेंगे, U1501 है ना यहाँ पर, U15,
150।
U1501, enter मारेंगे। ये देखो, अब इसके अंदर आप देखो क्या दिखाई दे रहा है आपको, सप्लाई दिखाई दे रही है।
Yes sir.
वो सप्लाई वहां दिखाई दे रही थी क्या?
No sir.
ये देखो सप्लाई दिखाई दे रही है, ये देखो VCC, ये देखो यही सारी सप्लाई, और वहां आ ही नहीं रही थी। तो कहने का मतलब है अब अपन चेक करेंगे। सबसे पहले अपन क्या चेक करें बताओ, VCC।
VCC.
तो VCC check करेंगे, अपन इसको कंबाइन कर देते हैं। तो अपन किस किस को कंबाइन करते हैं, इसके लेआउट को कंबाइन कर देते हैं, ठीक है, और लेआउट को कंबाइन कर देते हैं और स्कीमेटिक को कंबाइन कर देते हैं। अब ध्यान दो, अब अपन सबसे पहले eMMC में जाएंगे। ये हमारा B3 है, ये हमारा इस हिसाब से सर्च नहीं हो रहा है, तो हमको यहाँ से वापस सर्च करना पड़ेगा और हमको वापस वही लिखना पड़ेगा। क्या लिखूं जल्दी बताओ, U1501, U1501 enter करेंगे।
150.
देखिए ये आ गया। अब इसके अंदर हमारा सारा सप्लाई का नाम लिखा हुआ है। अब यहाँ से ये हमारा पूरा VCCQ, तो ये हमारा ये कैपेसिटर देखेंगे, तो ये कैपेसिटर हमारा यहाँ पर हम देखें तो ये सर्च नहीं कर रहा है। क्यों नहीं सर्च कर रहा है?
क्योंकि वो वाई
रीजन
मॉडल 5 है सर वो।
वो 5 ना Y1 light है और उसका अलग हुआ है। ये नोट 5 है, वो Y1 light है।
कोई दिक्कत नहीं, हमने तो सारे पैड पढ़ लिए। हेलो, अपन खुद निकाल लेते हैं।
Yes sir.
तो बताओ ये वाला पैड अपना कौन से पैड में लगा होता है? B6।
VCC.
यहाँ पर B6 में जाएंगे, मतलब हमारे पास में ये मिल गया, हमको यहाँ पर मिलना चाहिए 2.8 वोल्टेज। कितने वोल्टेज चलिए बताओ।
2.8.
देखो क्या दिक्कत है हमारे पास में, हम टेक्नीशियन है, हम 10 तरीके से चेक कर सकते हैं। नोटिस करो, हम eMMC भी उतार कर सकते हैं। मिल गया 2.8।
Yes sir.
अब हम चेक करेंगे, बोलो क्या B3, बोलो निकालो अपना वही वाला पैड, निकालो वही
B3.
हाँ सर,
B3। B3 में हमारे कितने वोल्टेज आएंगे जल्दी बताओ। B3 check हो गया, B6 check करेंगे 1.8,
1.8।
इसमें ऑन कर।
और जो हमारा B6 है वो हमारा है VCCQ,
VCCQ 1.8।
VCCQ। और देखो ये यहाँ पर है, तो यहाँ पर हम चेक करेंगे, देखो तो यहाँ पर हम चेक करेंगे 1.8 आ रहा है 1.8। अब हम चेक करेंगे, अब हम रैम के वोल्टेज चेक करेंगे। तो रैम क्या है, इसके अंदर एक कमांड भी होगा, हम वो भी चेक कर लेंगे, बट हम रैम के वोल्टेज चेक करेंगे। सबसे पहले चेक करेंगे VDD1। बोलो देखो यहाँ पर कितने वोल्टेज आ रहे हैं, 1.8, और हमारा कौन सा है F3, और F3 हमारा यहाँ पर अगर हम बात करें F3 हमारा ये है, ये F3 पे भी हमारा सेम वही आ रहा है, तो ये सभी 1.8 ही वोल्टेज आएगा।
तो ये इधर देखो आ रहा है वोल्टेज, F3 पे भी 1.8 आ रहा है।
Yes sir.
अब इसको अच्छे से लगा। अब इसके बाद VDD2 बोलो, VDD2
F5.
F5.
और इस पर 1.2 बनना चाहिए, कितना बनना चाहिए?
1.2.
और ये है F5। ये देखो ये इस बड़े कैपेसिटर पे आ रहा है, ये कैपेसिटर पे।
F5.
तो यहां पर हम वोल्टेज चेक करेंगे,
Hold
hold पे कर दिया वो प्यारे,
Yes sir.
मतलब VDD2 भी अपना ओके है।
Okay.
अब क्या ये अपन इसलिए चेक कर रहे हैं क्योंकि eMMC की रीडिंग आ रही है हमको। हेलो, अब हम चेक कर रहे हैं अपना VDD
Q G9
Q.
Q G9, तो G9 वाले पैड पे जाएंगे और G9 है अपना, ये हो गया F और ये हो गया G9।
G9.
तो देखो G9 और इस पे दोनों पर एक ही वोल्टेज है, देखा जाए तो इसी ये 1.2 यहाँ पर भी यही आएगा, क्योंकि ये दोनों देखो इधर देखो VDD2 पे कौन सा LDO आ रहा है जल्दी बताओ, L2। और VDD2 पर कौन सा LDO आ रहा है, ध्यान दो, तो मतलब दोनों का LDO एक है, तो ये भी आ रहा है।
L2
अगला बताओ VDD CA
VDDC
C A.
कौन सा, K2।
K2.
K2 यहां से कितना है गिनो गिनो, A B C D E F G बोलो H J K, K2।
B C H J K
तो K2 पर भी अपना, K2 पर भी सेम ही है, VDD CA है ना भाई। हेलो, VDD CA देखो कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर ये लिखा हुआ है, और इस पर भी कौन सा LDO आ रहा है, L2, मतलब एक ही वोल्टेज सब पे आ रहा है। अगला बताओ
M2.
M
M2, M2,
M2.
V reference.
तो पहले देख लेते हैं M2, M2 किसका पैड है, पैड नंबर बताओ, सप्लाई का नाम बताओ,
V reference C reference C है।
V reference, ये देखो ये है V reference और P13, और इसमें आ रहा है V reference DQ। तो ये इन दोनों के साथ में देखो रजिस्टर कनेक्टेड है यहाँ पर। हेलो, तो M2 बोलो, यहां से M गिनेंगे, गिनो A B C D E
Yes sir. M A B C D E F G H J K L M.
M2। तो ये कंपोनेंट यहां कनेक्टेड है, ये चीज नोटिस कर रहे हैं यहाँ पर? यहां लगा हुआ है रजिस्टर, क्या लगे हुए बताओ? दो रजिस्टर लगे हैं 0 ओम के, एक ये और एक रजिस्टर लगा हुआ है ये, जो जा रहा है M2 और कौन से नंबर पे चलिए बताओ, P13। अब इन दो रजिस्टर पे हमें कितने वोल्टेज मिलने चाहिए, 0.6।
0.6.
बोलो, देखो कहां पर है रजिस्टर बताओ।
0.6.
तो अगर हम
बड़े दो के नीचे तीन वो है सर।
सर ये टूटा है सर, जो टावर टूटा है,
एक ये हो गया और एक नीचे वाला,
Yes sir.
जो टूटा है।
मतलब एक टूटा हुआ रजिस्टर दिखाई दे रहा है। हेलो, देखो, तो अगर हम यहां पर वोल्टेज चेक करेंगे
Yes sir.
नहीं यार।
0.6
Yes sir.
और यहाँ पर 0 है, और यहाँ पे कितने कर चेक करेंगे?
0.6।
0.6। मतलब हम इस पर क्या करते हैं जल्दी बताओ।
Jumper.
Jumper मार सकते हैं, क्यों मार सकते हैं जंपर?
सीरीज में।
0 ओम का है, नोटिस करो, कटा देना। अब एक बार फिर हम अपनी डीसी रीडिंग को चेक करेंगे, नोटिस करो। पहले हमारी डीसी रीडिंग किस पे अटक रही थी बताइए?
107।
106 या 7, और वो हमारे को क्या दिखा रहा था, क्या कंडीशन? eMMC। और अगर हम eMMC निकालते रहते, हेलो, तो हम अपना टाइम वेस्ट करते नहीं क्या? जल्दी बताओ। ये सारी चीजें हमें समझना जरूरी है ताकि हमें क्या क्या चेक करना है। अब देखो, अब इस बोर्ड की रीडिंग फिर से देखेंगे। तो
ऑन हो गया।
देखो आपके ऑन हुआ है यहाँ पर।
ऑन हो गया
डीसी टू डीसी आईसी कौन कौन चेक कर लेगा?
हम सर कर लेंगे सर।
पहली बात, मीडियाटेक का पावर हो, क्वालकॉम का पावर हो या सैमसंग का पावर हो, कौन कौन चेक कर लेगा?
कर लेंगे सर।
ध्यान देना। हमने पावर के कैपेसिटर जाने, हेलो, फिर हमने उसके बाद में हमने बक कोयलों का इंफॉर्मेशन ली। 5 कोयलों पर क्या सर्किट बनेगा ये किसको नॉलेज है जल्दी बताओ। 9 कोयलों 10 कोयलों का सर्किट, क्वालकॉम की 6 और 7 और 2 पावर का सर्किट। हेलो, PREG Bob कौन कौन ढूंढ लेगा यहाँ पर? पक्का? सैमसंग के सारे कोयलों पर वोल्टेज बनना चाहिए ना यहाँ पर। डीसी रीडिंग किस किस के पास है जल्दी बताओ। और एक एक एलडीओ हमने चेक किया, हेलो, हमने जिस आईसी को बाईपास करना था उसका नॉलेज लिया, हमने देखा कि 5 कॉइल के सर्किट में कंपोनेंट कहाँ होते हैं और 9 कॉइलों के सर्किट में वो आईसी है कि नहीं, ये सारा सर्किट हमने सीखा और एक हम बहुत अच्छा डाटा लेके जा रहे हैं। समझ रहे मेरी बात? आज हमने बहुत ईमानदारी से ये देखा, जरा देखा, ये एलडीओ के पूरे वोल्टेज देखे हमने। हेलो, तो मैं जानना चाहता हूं इस आज की क्लास में पावर के सेक्शन में आपको फोन बनाने में मदद मिलेगी कि नहीं मिलेगी? कौन कौन अपने फोन बना के रहेंगे यहां से जाकर?
Yes sir.
केवल मैं 5 से बार emmc को किस किसने रिवोल्व किया यहाँ पर मुझे बताओ।
हम सब।
डे 2 में डुअल डेकर CPU तक सारे CPU को यूनिवर्सल से किस किसने रिवोल्व किया है? डे 3 में लाइव पावर आईसी किस किसने निकाल के लगा? एक बार भी नहीं, वो भी 2-3 बार। हेलो, डाटा शीट बनाई, आईसी आइडेंटिफिकेशन, CPU को पढ़ना सीखा। डे 4 में लाइव CPU किसने करा है बताओ?
हम सब।
emmc, CPU, power सबने किया।
प्रेम जलाल है, मैं उत्तराखंड से हूँ। मैं पहले तो आज देव सर का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि आज सर का डेड सेक्शन का क्लास था जो हमें काफ़ी मतलब कहने का मतलब ये कि मेरे पास इतने सेट आते थे डेड वाले, तो मैं जो मेरे से छोटे मोटे हो जाते थे तो मैं कर देता। जहाँ कोयलों की बात, कोयलों से पावर आईसी के पास जो भी कोयलें वगैरह आती है, उसमें जो हमारी बक कोयल है, जो उस चीज़ की जो भी सप्लाई है, उस चीज़ के बारे में मुझे कोई भी जानकारी नहीं थी। आज इतना आसान था, मेरे को ये चीज़ अभी भी समझ में नहीं आई कि इतना आसान था और मैं इतने सेट वापस, इतने फ़ोन में अपने वापस करता था। ये मुझे आज इतनी सरल तरीके से समझाया गया देव सर द्वारा कि मैं कुछ नहीं सोच सकता। सुबह 10 बजे से हमारी क्लास स्टार्ट हुई थी, शाम को 5 बजे ख़त्म हुई। पूरे पूरे 7 घंटे इस तरीके से एक एक चीज़ इस तरीके से समझाई गई कि मैं खुद नहीं सोच सकता था कि इतनी आसानी से मैं अपने डेड सेक्शन कंप्लीट कर सकता हूँ। इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद एशिया टेलीकॉम का, और साथ ही हमारे MD sir का बहुत बहुत धन्यवाद कि उसके बाद हमें प्रैक्टिकली खुद करके दिखाया कि मेरे ही खुद के सेट थे, किस तरीके से करना है, जो मैं खुद लेके आया था किस तरीके से मैंने करने हैं, किस तरीके से मैंने फाइंड करना है, किस तरीके से मैंने सही करने हैं।
दोस्तों अगर आपको मुझसे पढ़ना है तो आप मुझे Call कर सकते हैं 7000731192, क्योंकि मेरे पास है 10 साल का एक सिर्फ टीचिंग का एक्सपीरियंस, जिससे मैं आपको दे सकता हूँ बेहतर क्वालिटी की टीचिंग और आपको टेक्निक।
मैं पंजाब से हूँ। आज मेरी देव सर के साथ सुबह 10 बजे से डैश सेक्शन की क्लास थी जो कि कंटिन्यू 5 बजे तक चली है। और देव सर ने मेरे को आज डैश सेक्शन का इतना बढ़िया नॉलेज दिया, इतना बढ़िया नॉलेज दिया, मैं सोच ही नहीं सकता। मैं यहाँ पर 100% के सीखने के लिए आया था, लेकिन 200% लेके जा रहा हूँ। ठीक है सर। और मेरे को देव सर ने 203 स्टेप में ही पावर आईसी ओके है या नहीं ओके है, और CPU में कब काम करना है या EMC में कब काम करना है, उसकी नॉलेज दी है। और उसके बाद MD sir के साथ मैंने प्रैक्टिकल किया, वो भी खुद के सेटों पर डायग्नोस किया है। और मेरे को इतनी अच्छे तरीके से देव सर की नॉलेज समझ में आई है।
तो हमारे साथ स्टूडेंट है, प्लीज नाम बताइए अपना।
मेरा नाम स्पर्श शर्मा है, मैं जम्मू से हूँ।
ओके।
आज हमारी देव सर के साथ डैश एक्शन की क्लास थी। देव सर ने हमें अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया है कि कैसे डायग्नोज करना है, अगर पावर आईसी में, CPU में, ईएमसी में क्या फॉल्ट है, कैसे करना है पता, उसमें बारे में सब डिटेलिंग में बताया है। तो आज सर ने पूरा समझाया है। आठ घंटे की थ्योरी की क्लास है, अभी प्रैक्टिकल जस्ट अभी प्रैक्टिकल 6-7 घंटे से रेगुलर प्रैक्टिकल चल रहा है, तो अभी ख़त्म हुआ है सिर्फ। अभी भी हम प्रैक्टिकल ही कर रहे थे।
क्लास पढ़े हैं लगभग 10 बजे से लेकर के 5 बजे तक एकदम पूरा नॉन स्टॉप देव सर जो क्लास पढ़ाए थ्योरी बारी बारी से पूरा आईसी के बारे में पढ़ाए।
ओके।
जितना भी कंपोनेंट लगा है आईसी के बगल में कॉइल रहता है, उस सबको देख के घबराना नहीं है। मात्र एक कंपोनेंट को चेक करने से बता देंगे इसमें पावर आईसी ओके है, डीसी आईसी ओके है, एमसी पे काम करना है, क्या करना है। उसके बाद डीसी रीडिंग के बारे में पढ़ाया गया, जो रीडिंग देख के बता देंगे हम कौन आईसी पे काम करना है, CPU उतारना है कि नहीं उतारना है, एमसी पे काम करना है कि नहीं करना है। उसके बाद थ्योरी पूरा समझाया गया।
अभी 11 बजने वाले हैं, तो अब तक हमारी क्लास मतलब कंटिन्यू चल रही है। मतलब आधे घंटे का ब्रेक मिला था। उसके बाद प्रैक्टिकल जो आज हमने डेड सेक्शन में सीखा कि डीसी टू डीसी आईसी खाली एक कैपेसिटर से कैसे चेक करते हैं, या फिर पावर आईसी एक या दो वोल्टेज से ही हम पता कर सकते हैं कि हमारी पावर आईसी ओके है या नहीं है, या फिर हमें किस पैड पावर आईसी के किस पैड पे कौन से जीआर मतलब किस पैड पे कितना जीआर लेना चाहिए, या फिर कौन सा पैड चेक करना चाहिए। उसके बाद अगर वो दो आईसी ओके है तो हमें सीधा मतलब किस पे काम करना चाहिए, या फिर CPU पे काम करना चाहिए, emmc पे काम करना चाहिए। ये हमें पूरा डेड सेक्शन में एकदम मतलब एकदम क्लियर और पर्टिकुलर नॉलेज के साथ देव सर ने हमें बताया। उसके बाद वही अभी प्रैक्टिकल 5 बजे से हमारा अभी प्रैक्टिकल चल रहा है। तो हमने जो हम डेढ़ मोबाइल साथ में लेकर आए थे, तो वो हमने 2-3 मोबाइल वो हमने खुद अभी उसका डायग्नोस करके वो प्रॉब्लम किस में है क्या है वो हमने खुद अभी प्रैक्टिकल में वो किया है। तो उसके लिए बहुत खुशी हो रही है अभी।
लिया है, जिसमें कि डीपली तरीका से उन्होंने बिल्कुल बारीकी से जो है एक एक करके डेड बोर्ड को डायग्नोस करने के लिए बताया और डीसी पावर सप्लाई से जो है उन्होंने चेक करने के लिए भी बताया कैसे चेक होता है, और 2-3 वोल्टेज को चेक करके बिल्कुल इजी तरीके से उसको कैसे जो है डायग्नोस किया जाए, कैसे पावर सेक्शन का पावर आईसी ख़राब है या CPU ख़राब है या रैम ख़राब है, उस चीज़ को बिल्कुल अभी आसानी तरीके से हम चेक कर सकते हैं। 2-3 वोल्टेज को चेक कर सकते हैं, जैसे 5 वोल्ट, 5 वोल्ट, उसके बाद जो है 4 वोल्ट और 2 वोल्ट को चेक करके मैं बता सकता हूँ कि ये डेड है या नहीं है। उसके बाद जो है उसको कैसे फाइंड आउट करके सही कर सकता हूँ। अभी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो भी डेड बोर्ड आएगा मेरे काउंटर पे घूम करके नहीं जाएगा, और मैं अपने आत्मा से कहता हूँ बिल्कुल कि जो है अभी जो भी सॉफ्टवेयर का या हार्डवेयर का जो भी आएगा उसको मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ।
साथ स्टूडेंट है, प्लीज नाम बताइए अपना।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा खान है और मैं नेपाल से हूँ। आज हमारे डेट सेक्शन की क्लास थी देव सर के साथ, जो 10 बजे से 5 बजे तक चली। जो देव सर ने इतने इंटरेस्टिंग के साथ हम लोगों को पढ़ाया, जो मैंने कभी सोचा भी नहीं था। और मैं जो एक मुल्क से दूसरे मुल्क आया हूँ, ये सोचकर कि मोबाइल में इस तरीके के फॉल्ट आते हैं डेड सेक्शन, जो बहुत मुश्किल होंगे, जो हमसे कभी फॉल्ट फाइनल नहीं होंगे। लेकिन आज इस तरीके से उन्होंने पढ़ाया कि दिल से खुशी होती है कि कोई भी डेड सेक्शन अगर हमारे मोबाइल शॉप में आते हैं तो बहुत ईजी तरीके से हम जो है बना सकते हैं।
आंध्र प्रदेश से आया हूँ। आज हमारी डेड बोर्ड का क्लास चली थी। इस डेड बोर्ड का क्लास में देव सर ने हमको डेड बोर्ड आया तो उसका सॉल्यूशन कैसा कर सकते हैं, डीसी मशीन में हम पता कैसा चल कर सकते हैं, कौन सा सेक्शन में कौन सा प्रॉब्लम है, इसके बारे में हम आपको सरल तरीके से आसान से 10 बजे से 5 बजे तक 7 घंटे एकदम पढ़ाया था। इसके बाद में हम थ्योरी क्लास में बैठे थे। अब 10:30 बज गए, अब तक हम थ्योरी में पर्सनल से प्रैक्टिकल किए थे। अब मैं दावे से बोल सकता हूँ, मेरे पास कोई भी डेड बोर्ड आया तो मैं उसे चालू कर सकता हूँ, मैं कौन सा सोच के आया यहाँ पर एशिया टेलीकॉम पे, वो मुझको मिल गई थी।
प्लीज नाम बताइए अपना।
मेरा नाम मोनिरुल इस्लाम है, मैं वेस्ट बंगाल से आया हूँ। आज डेट की डायग्नोसिस की क्लास थी सर, सुबह 10 बजे से रात शाम 5 बजे अवधि, तो बहुत अच्छा से समझ आया। तो डेट 2 लाइन से मैं eMMC power voltage check करके बता सकता हूँ कौन सी फॉल्ट है। हाँ, और सुबह 5 बजे से आध घंटा ब्रेक मिला था 30 मिनट बाद से अभी तक 10:30 बजे अवधि प्रैक्टिकल है किया है। Thank you Dev sir, thank you sir.
वजह से डेड सेक्शन के बारे में क्लास चालू हुआ था और शाम को 5 बजे तक लगातार डेड डायग्नोस कैसे किया जाता है इसके बारे में हमको देव सर ने बताया। और मैं दावे के साथ बता सकता हूँ कि अगर कोई सा भी अगर डेड मोबाइल आया है तो मैं उसको यूँ चुटकी में डेड फाइंड कर सकता हूँ। और ये ट्रिक देव सर के क्लास के बाद उसके बाद हम एमडी सर के साथ प्रैक्टिकल किए। मैं अपने साथ डेड सेट लेकर के आया था, उसको मैं फाइंड आउट किया और रिजल्ट उसमें फॉल्ट निकाल करके बताया और <clears throat> बहुत अच्छा रिजल्ट मिला हमको। और देव सर ने ये भी एक ऐसा ट्रिक बताया कि अगर कैसे हम फॉल्ट को 5 मिनट के अंदर हम डेड को फॉल्ट फाइंड कर सकते हैं कि कैसे कहाँ पे हमें वोल्टेज चेक करना है। सिर्फ 2 वोल्टेज हम चेक करके बता सकते हैं कि कहाँ से फॉल्ट है, हम आपको 5 मिनट के अंदर बता सकता हूँ।
मैं महाराष्ट्र का रहने वाला हूँ। आज हमारी डेड सेक्शन की क्लास हुई है। हमें बहुत अच्छी तरीके से बताया डेड फोन को किस तरीके से ऑपरेट करना है, किस तरीके से इस्तेमाल करना है। डीसी मशीन के बारे में बताया गया। किसी भी डेड फोन को सबसे पहले डीसी मशीन के जरिए हमें चेक करना है और डीसी मशीन पे कहाँ से कहाँ जा रहा है और कहाँ से कहाँ जा रहा है, तो हमें समझ में आएगा किस तरीके से क्या करना है। ये सॉफ्टवेयर फॉल्ट है या हार्डवेयर फॉल्ट है। बहुत ही बहुत अच्छे तरीके से हमें समझाया गया। आज सुबह 10 बजे से हमारी क्लास जो चालू हुई है, शाम में 5 बजे तक का चली है। तकरीबन कंटिन्यू 7 घंटे तक का हमारी डेली क्लास चली है। उसके बाद आधे घंटे का ब्रेक हुआ है, उसके बाद फिर हमारी अभी 10 बजे तक का कंटिन्यू हमारी प्रैक्टिकल क्लास चली है।
क्लास हुआ 10 बजे से 5 बजे तक, डेट सेक्शन था, वो देव सर के साथ था और सर ने ऐसी ट्रिक बताई कि बिल्कुल इजी तरीके से फाइंड कर सकते हैं। फाइंड करने के बाद में उसका Solution भी इजी तरीके से हो जाएगा। इसके लिए देव सर को धन्यवाद।
आज हमारा डेट सेक्शन की क्लास थी तो देव सर के साथ सुबह सुबह से 7 आवर्स की क्लास थी। उसके बाद एमडी सर के साथ पूरा प्रैक्टिस हुआ रात 10 बजे तक। तो बहुत सारे Solution दिया, बहुत सारे टिप्स भी दिया और डीसी रीडिंग कैसे चेक करके हम बोल सकते हैं कि ईएमसी खराब है क्या पावर खराब है, कौन सा आईसी खराब है, कुछ भी हम लोग पावर कैसे ओके है, एक ही वोल्टेज चेक करके हम लोग बोल सकते हैं कि इसका पावर पूरा ओके है कंप्लीट, और अलग जगह काम से कर सकते हैं। मतलब बहुत अच्छे से पढ़ाया देव सर और एमडी सर भी बहुत अच्छे से प्रैक्टिस दिया।
तो हमारे साथ है 28 अगस्त की बैच। आज कौन सा दिन है हमारा? तीसरा दिन। तीसरा दिन मतलब पावर। किस किसने डन किया? पावर डन सबने? सभी ने? सभी ने? Asiatelecom बोलता है तीसरे दिन पावर मतलब पावर, सबका डन होता है। चलिए ठीक है। Asiatelecom मतलब, Asiatelecom मतलब ठीक है। हमारे साथ है 28 अगस्त की बैच। कौन कौन लाइव है? सब लाइव है। तो भाई 10:30 बज रही है और हम क्या करके उठे हैं अभी? CPU mount rebound किस किसने करा है? सबने किया है। तो चलिए thank you and all the best. कल आपके साथ सर्किट की क्लास है देव सर के साथ, तो एक बार क्लिपिंग बनती है सर के साथ।
कौन कौन है CPU master? बोलो मैं हूँ। कौन कौन है CPU master? कौन कौन है CPU master? कौन कौन है CPU master? All the best.
इनसे बात करना चाहूंगा।
सर मैं वेस्ट बंगाल से हूँ, मेरा नाम है वापन खंदेकर और मैं इधर 28 जून के बैच को ज्वाइन किया था। आज मेरे को बहुत अच्छा गिफ्ट मिला है कि मैं इधर एंड्रॉइड का कोर्स करने आया था। मेरे को आईफोन का कोर्स भी Asiatelecom की तरफ से गिफ्ट में मिला है। तो Asiatelecom को मेरी तरफ से धन्यवाद और देव सर को भी मेरी तरफ से धन्यवाद। Thank you Asia
तो मैं चलो मैं एक चीज
इंस्टीट्यूट की तरफ से, Asiatelecom की तरफ से आईफोन मास्टर सर्किट कोर्स और 5G upgrade भी हमें गिफ्ट में दिया गया।
ये जो गिफ्ट मिला है हमें Asiatelecom की तरफ से, एंड्रॉइड और आईफोन का जो लर्निंग ऐप है जो हमें आने वाले वक्त में इसके लिए सिखाएगा। और ये मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ Asiatelecom का और एमडी सर का और देव सर का।
चलिए ठीक है।
मेरा नाम सावन जावेद है, मैं छत्तीसगढ़ से हूँ।
ओके।
मेरे हाथ में जैसे आप देख रहे हो ये आईफोन का गिफ्ट है, जो आईफोन का कोर्स है गिफ्ट मिला है।
मैं करने एंड्रॉइड आया था।
एंड्रॉइड का आया था और मेरे को आईफोन का कोर्स गिफ्ट मिल गया और अभी साथ में 5G circuit के साथ।
देख रहे हो कि इसमें आईफोन प्लस 5G का कोर्स है, जो कि हमने पहले दिन आए थे तो एंड्रॉइड सीखने ही आए थे, लेकिन यहाँ हमें आईफोन का कोर्स है वो भी गिफ्ट है सर। तो मैं thank you करना चाहता हूँ Asiatelecom और thank you करना चाहता हूँ देव सर।
महाराष्ट्र से हूँ। हम इधर एंड्रॉइड का सीखने आए थे सब मोबाइल रिपेयरिंग, और देव सर ने और Asiatelecom ने हमें उसके साथ आईफोन का भी कोर्स गिफ्ट दिया है।
ओके।
वेस्ट बंगाल से हूँ सर। सर मैं यहाँ एंड्रॉइड का कोर्स सीखने आया था।
ओके।
देव सर ने और asiatelecom ने इधर मुझे आईफोन 5G का कोर्स गिफ्ट दिया है, इसलिए मैं asiatelecom और देव सर को धन्यवाद करना चाहता हूँ।
फ्री में गिफ्ट मिला है मुझे आईफोन का कोर्स मिलने के लिए और thank you sir, thank you Asia Telecom, MD sir का बहुत बहुत बड़े धन्यवाद। एक क्लिपिंग हो जाए सर के लिए, बहुत शुक्रिया आपने।
टेलीकॉम मतलब एशिया टेलीकॉम मतलब
इंडिया का नंबर 1 इंस्टीट्यूट कौन है? और ये सिर्फ चिल्लाने वाली बात है क्या? बाकी में है या नहीं है? कौन कौन आउटपुट लेके जा रहा है और कौन कौन काम करने वाला है?
अपनी दुकान का काम दूसरों को दे रहे हैं क्योंकि आपसे आईसी लेवल का काम नहीं आता और आपने सस्ते में लोकल मोबाइल सेंटर में काम भी सीखने गए पर वह भी नहीं सीख पाए और ना ही यूट्यूब में सोल्यूशन देखने का फायदा मिल रहा है। तो आज ही ज्वाइन करो देश का सबसे बड़ा chip level mobile institute Asia Telecom, जो आपको देगा आपके काम की गारंटी। अगर आप मोबाइल तकनीशियन हो और आईसी चिप लेवल का काम नहीं कर पा रहे हो और आप CPU eMMC पर काम करना चाहते हो तो आज ही Call करें एडमिशन के लिए। हम आपको देंगे गारंटी वर्क। 3 दिन में पावर आईसी और चौथे दिन में CPU करवा देंगे। हम देंगे आईसी पैड लाइन की जानकारी। यहाँ Hostel मेस की सुविधा फ्री है। हम बनाएंगे आपको तकनीशियन से टीचर, ये आपसे वादा है।
asiatelecom देश में Advance Mobile Training Institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं 12 घंटे में 7 घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थ्योरी क्लास। यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से एडवांस सिखाया जाता है, जिसमें हार्डवेयर, EMC software हैं। asiatelecom देश में Advance Mobile Training Institute में सबसे बेस्ट क्यों है? हमारे यहाँ स्टूडेंट को मिलते हैं 12 घंटे में 7 घंटे सिर्फ प्रैक्टिकल और बाकी थ्योरी क्लास। यहाँ स्टूडेंट से काम करवाया जाता है, ना कि फोन टीचर से फोन रिपेयर करके सिर्फ दिखाया जाता है। यहाँ बेसिक से।
सो हाय दोस्तों, मैं Devratn Agrawal, asiatelecom को फाउंडर। अगर आपको पढ़ना है एक ऐसी मोबाइल रिपेयरिंग एक गुरुकुल से जहां पे डिसिप्लिन हो, जहां पे आपको गारंटी मिले, जहां पे आप तीसरे चौथे दिन में आपने CPU eMMC power सब लगा कर बैठ गए हो, ताकि उसके बाद थ्योरी का मजा आए और थ्योरी के साथ भी आप डेली CPU लगाएं ताकि आपको आपका Hand Skill बना रहे, क्योंकि Hand Skill नहीं होगा तो CPU के पैड जान के भी कोई मतलब नहीं निकलेगा। और जहां पे आपको डीप लेवल की थ्योरी मिले, जहां पे आपको वो सर्किट वो सोल्यूशन मिले जो आपको मार्केट में भी नहीं है, और सॉफ्टवेयर बेसिक सॉफ्टवेयर से आपको लेटेस्ट सॉफ्टवेयर का ज्ञान मिले, और उसके अलावा मिले आपको eMMC जिसमें UEFI पढ़ाया जाए, और जेटेक जिसमें आपको लेटेस्ट जो IC है, जो CPU change, सब कुछ आपको अगर रिजल्ट चाहिए तो आप हमारे को ज्वाइन कर सकते हैं asiatelecom. अगर आपको CPU master बनना है तो ज्वाइन करो मेरी इस महीने की 28 तारीख की क्लास, 25 तारीख तक आपको पहुंचना है यहाँ पर, तो आज ही Call करो, ये मौका ना चूकने दो।
और दोस्तों अगर आपको मुझसे पढ़ना है तो आप मुझे Call कर सकते हैं 7000731192, क्योंकि मेरे पास है 10 साल का एक सिर्फ टीचिंग का एक्सपीरियंस, जिससे मैं आपको दे सकता हूँ बेहतर क्वालिटी की टीचिंग और आपको टेक्निक।